हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gaur classes पर। gaur classes यानी मैथ्स भी एंड मस्ती भी। तो बच्चों आज की जो क्लास रहेगी उसमें हम permutation combination का नेक्स्ट पार्ट करने वाले हैं। पिछले पार्ट्स में आपने सीखा कि जो फैक्टोरियल नोटेशन है उसको कैसे हम सॉल्व करते हैं, इसके अलावा फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग का यूज़ कैसे करना है। आई थिंक ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हो चुकी होंगी। तो आज हम बात करने वाले हैं permutation के बारे में कि permutation क्या होता है, ठीक है, और कैसे आपको इसको यूज़ करना है, फार्मूलाज क्या होते हैं, इसकी जो एक्सरसाइज है 7.3 वो भी इसी वीडियो के अंदर हम आज कंप्लीट करने वाले हैं। तो अगर हम permutation की बात करें कि permutation होता क्या है, अगर आपके पास कोई डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स होते हैं, ठीक है, तो उनको किस किस तरीके से आप अरेंज कर सकते हो, कितनी तरीकों से अरेंज कर सकते हो, that is called the permutation. For example, जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल एक लिखा हुआ है कि group of person want themselves to be photograph. कुछ लोगों का एक ग्रुप है, उनको एक फोटो खिंचवानी है, ठीक। अब they approach the photographer and request him to take as many different photograph as possible with person standing in the different position amongst themselves. अब वो फोटोग्राफर को कहते हैं भैया फोटो तो आप खींच रहे हो, लेकिन ऐसा करना कि फोटो को ना आप डिफरेंट डिफरेंट तरीकों से खींचना, डिफरेंट डिफरेंट अरेंजमेंट से खरीद, खींचना। मतलब जैसे जो बंदा यहाँ पर खड़ा हुआ है, अगली बार उस फोटो में वो यहाँ आ जाए, फिर यहाँ आ जाए, इस तरीके से जितने भी आप पॉसिबल ऑर्डर हो सकते हैं ना, वैसे आप खींचना फोटो। अब फोटोग्राफर उनके पास सुनता है, मनी मन सोचता बहुत कुछ है, लेकिन भैया पैसे लेने हैं तो फोटो तो खींचनी पड़ेगी। तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं मान के चलूँ कि ज़्यादा लोग नहीं लेते, समझने के लिए हम सिर्फ तीन लोग लेते हैं, कि मान लो तीन लोग हैं, इन्होंने फोटोग्राफर से कहा कि भैया फोटो हमारी जो खींच दो आप, लेकिन डिफरेंट डिफरेंट अरेंजमेंट से खींचो। तो अब फोटोग्राफर कितनी फोटो खींचेगा ये हमें देखना है। तो फोटोग्राफर ने क्या किया, पहले खड़ा कर दिया उसने ए को इधर, बी को इधर और सी को इधर। अगली बार फोटोग्राफर ने क्या करा, बी और सी का जो प्लेस है उसको चेंज कर दिया, तो ये हो गया ए सी बी। अब ए दोनों कंडीशन में क्या था, पहले ही जगह पर था। अब उसने कहा कि ए को भैया अब आप चले जाओ दूसरी जगह पर, ठीक है, तो ए को उसने भेज दिया और बी को ले आया यहाँ पर। फिर इसने इन दोनों को फिर से चेंज कर दिया, बी सी ए हो गया। अब सी को जो उसने पहले नंबर पर लेकर आया, ए का नंबर हो गया भाई पहले नंबर पे, यानी इस तरफ, और बी भी इस तरफ हो गया। अब सी के अरेंजमेंट क्या क्या बन जाएंगे भाई, सी ए बी हो सकता है या सी बी ए हो सकता है। तो ये टोटल मिलाकर छह अरेंजमेंट बने जिससे इन तीनों की उसने फोटोग्राफ खींच दी। तो एक फोटोग्राफ नहीं बनी, वो टोटल मिलाकर सिक्स फोटोग्राफ होंगी जो वो यहाँ पर खींचने वाला है। तो इसी को हम बोलते हैं permutation, कि इन तीन ऑब्जेक्ट्स को ए बी सी को किस तरीके से अरेंज किया जाए, कैसे कैसे डिफरेंट तरीके से अरेंज किया जाए और कितने तरीके ऐसे हो सकते हैं, that is called permutation. I think सबको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि permutation क्या है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें इनके फार्मूलाज की, इनकी थ्योरम्स की, तो सबसे पहला जो रिजल्ट आपके पास है, क्या the number of permutation of n thing when r are chosen at time, repetition is not allowed. ये कहता है कि अगर आपके पास एन ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, अगर जैसे वहां पर तीन ऑब्जेक्ट्स थे, तो यहाँ पर कहता है कि अगर आपके पास एन ऑब्जेक्ट्स हैं और उसमें से आपको आर ऑब्जेक्ट्स एक बार में चूज करने हैं, यानी सारे के सारे नहीं करने। जैसे पिछले केस में हमने क्या करा था, तीन लोग थे, तीनों की फोटोग्राफ में डाल दिए। लेकिन अगर हम ऐसे करें कि भाई फोटोग्राफ में लोग तो तीन है, लेकिन जो फोटो खींचनी है वो तीनों की नहीं खींचनी, फोटो सिर्फ दो लोगों की खींचनी है। तो कैसे कैसे वो खींच सकता है? तो फोटोग्राफ में आएंगे जैसे ए बी हो सकता है या फिर बी ए हो सकता है। ए इधर खड़ा है, बी इधर खड़ा है, अब बी इधर कर दिया, ए इधर कर दिया, एक तरीका तो ऐसे हो सकता है। लेकिन ए के साथ हो सकता है भाई सी हो और सी ए भी हो सकता है, ऐसे बी के साथ सी हो या फिर सी बी भी हो सकता है। तो यहाँ पर इसके भी सिक्स अरेंजमेंट ही बन रहे हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं कि हर एक में भाई ऐसे दोनों के सेम ही सेम बनेंगे, ऐसा ज़रूरी नहीं है हर एक में, यहाँ पर सेम आ रहे हैं। तो अगर हम इस चीज़ को permutation वाले फार्मूले से करें तो हम कैसे उसको लिखेंगे? हमारा जो लिखने का तरीका होता है ये ऐसे हम लिखते हैं एन पी आर। एन का मतलब हो गया टोटल ऑब्जेक्ट्स कितने हैं, और आर का मतलब हो गया कि जितने ऑब्जेक्ट्स आप उस टाइम में ले रहे हो, चूजन एट ए टाइम। अगर सारे ले रहे तो आर की वैल्यू एन के बराबर हो जाएगी। इस फार्मूले में कभी भी एन जो होगा वो आर से छोटा नहीं हो सकता। एन की वैल्यू हमेशा आर से बड़ी होनी चाहिए या इसके बराबर होनी चाहिए। और दूसरी चीज़ यहाँ पर जो टर्म्स है ना वो रिपीट नहीं होनी चाहिए, रिपीटेशन इज नॉट अलाउड। जैसे ए यहाँ पर है, बी यहाँ पर है, तो ऐसा नहीं हो कि भाई ए भी इधर आ गया, ए इधर भी आ गया, ठीक है, ऐसा ज़रूरी नहीं है। यहाँ पर रिपीटेशन जो है वो अलाउड नहीं है, तभी ये वाला फार्मूला लगाना है। जब रिपीटेशन अलाउड होगी तब उसके बारे में भी डिस्कस आगे हम करेंगे। तो हमारे पास जो फार्मूला है ये एन पी आर, इसका फार्मूला क्या होता है? इसका फार्मूला होता है N factorial divided by N minus R factorial, ठीक है, ये इसका फार्मूला बनेगा एन पी आर का। अब यहाँ पर एक चीज़ और हम समझते हैं कि अगर आप सारी चीज़ों को यूज़ करो तो, जैसे हमने पिछले केस में किया कि भाई तीन लोग थे, तीनों को हमने फोटोग्राफ में डाला, यहाँ पर तीन लोग नहीं, यहाँ पर दो लोग हैं। लेकिन अगर तीनों लोग ही उसमें फोटोग्राफ में हो तो क्या होगा? तो ये होगा कि जो एन पी यहाँ पर आर की जगह एन ही हो जाएगा, क्योंकि एन लोग थे और एन के एन ही हमें यूज़ करने। तो इस फार्मूले के अकॉर्डिंग अगर हम जाएं तो ये क्या बनेगा, N factorial divided by N minus N factorial, तो ये बन जाएगा N factorial divided by zero factorial. अब जो एन फैक्टोरियल जीरो फैक्टोरियल की जो वैल्यू होती है वो वन के बराबर होती है, तो ये बचेगा आपके पास एन फैक्टोरियल। यानी यहाँ से हमारे पास एक कंक्लूजन ये आ गया कि अगर आपके पास जितने ऑब्जेक्ट्स हैं आप उन सभी को यूज़ करना चाहते हैं तो आपका जो आंसर है वो सीधा आ जाएगा एन फैक्टोरियल। जैसे अगर मैं पिछले केस को लेकर चलूँ कि वहाँ पर तीन लोग थे और तीनों के तीनों को हमने यूज़ किया था, तो इसका आंसर आ गया थ्री फैक्टोरियल। अब फैक्टोरियल आपको सॉल्व करना आता ही है कि थ्री इंटू में टू यानी आ गया सिक्स, ठीक है। अगर इसको भी आप फार्मूले में डाल के करोगे थ्री पी टू तो उसकी वैल्यू भी सिक्स आती है, ठीक है। वो इसलिए दोनों आपस में बराबर आ रहे हैं, तो ऐसा नहीं कि हर केस में वो बराबर आएगा ही आएगा। उसके बाद जब हम चलते हैं जहाँ पर रिपीटेशन अलाउड होता है, ठीक है, जहां रिपीटेशन अलाउड होता है। The number of permutation of n thing when r are chosen at a time, repetition of object is allowed. अगर रिपीटेशन अलाउड हुआ, ठीक है, अब वहां पर पर्सन में तो खैर अलाउड नहीं होगा क्योंकि पर्सन तो रिपीट नहीं हो सकता कि ए भी यहाँ खड़ा हो जाए, ए भी यहाँ खड़ा हो जाए, लेकिन मान लो आपके पास वो लेटर्स हैं, हमें वर्ड्स बनाने हैं, तो वर्ड्स बनाने में हम ऐसा बना सकते हैं कि वर्ड ए आ गया, फिर ए आ गया, फिर ए आ गया, या ए दो बार आ गया, बी एक बार आ गया, ऐसे वर्ड्स बन सकते हैं ना, ठीक है। अब यहाँ पर ये मत कहना कि सर इनका मीनिंग तो कुछ नहीं है, हम यहाँ पर मीनिंग की बात कर ही नहीं रहे। यहाँ पर आपको क्वेश्चन में लिखा भी होता है विद और विदाउट मीनिंग, तो उसका मीनिंग है या नहीं हमें उससे मतलब नहीं, हमें अरेंजमेंट से मतलब है कि ये एक डिफरेंट वर्ड है, ये एक डिफरेंट वर्ड है, ठीक है। ऐसे भी हो सकता है अगर हम ए को रिपीट कर रहे हैं तो, तो अलग अलग तरीकों से हो सकता है। तो अगर यहाँ पर कह रहा है कि number of permutation of n things when r are chosen at a time, repetition of object is n raise to power r. Formula क्या रहेगा, n raise to power n. N total objects हो गए, आर जो आप रिपीट करना चाह रहे हो, ठीक है, जो ऑब्जेक्ट्स, जितने ऑब्जेक्ट्स आप रिपीट करना चाह रहे हो वो यहाँ पर आएगा। तो ये फार्मूला आपको वहाँ लगाना है जहाँ पर रिपीटेशन अलाउड होगा। तो बस ये तीन ही फार्मूले इसके अंदर आपको करने हैं बेसिकली। उसके बाद आप जो एक्सरसाइज के क्वेश्चंस हैं वो इजीली आप कर पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे जो पहला क्वेश्चन है, क्या find the value of P four three. तो जैसे यहाँ पर लिखा है टेन पी थ्री, तो इसको आप इस तरीके से भी लिख सकते हो ब्रैकेट्स में। इसका मतलब भी यही है कि फोर पी थ्री। आप फार्मूला लगाएंगे तो फोर फैक्टोरियल और फोर माइनस थ्री फैक्टोरियल, तो फोर फैक्टोरियल आ गया four into three into two into one, नीचे आएगा माइनस करके वन फैक्टोरियल, और वन फैक्टोरियल की वैल्यू भी वन ही होती है, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, ये हमारा इसका आंसर बन गया। ठीक है, सेम आपको ये दोनों क्वेश्चन भी ऐसे ही करने हैं, तो मेरे ख्याल इसमें तो कुछ दो आगे क्वेश्चन करने की ज़रूरत है नहीं। ठीक है, सीधा सीधा क्वेश्चन आपको इसमें फार्मूला लगाना है और ये क्वेश्चन आपके इजीली हो जाएंगे। सेकंड पार्ट में चलते हैं, कहता है कि टेन, सेकंड क्वेश्चन में टेन पी थ्री की जो वैल्यू है इसके बराबर है। तो यहाँ से अगर हम लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करें तो यहाँ पर आपके पास है देखो टेन पी थ्री, ठीक है, ये लेफ्ट हैंड साइड है। तो फार्मूला लगाया टेन फैक्टोरियल और टेन माइनस थ्री, यानी आ गया ten factorial divided by seven factorial. तो टेन को एक्सपेंड करेंगे ten into nine into eight into seven, नीचे सेवन फैक्टोरियल है, इससे ये कैंसिल, तो नाइन एट द सेवेंटी टू, तो इसकी जो वैल्यू है वो सेवन ट्वेंटी आ रही है। अब राइट हैंड साइड में यहाँ पर दो टर्म है, इन दोनों को सॉल्व करके देखते हैं। Nine P three plus three times of nine P two, तो नाइन पी थ्री का मतलब हो गया नाइन फैक्टोरियल और नाइन माइनस थ्री सीधा लिख दूँ मैं six factorial plus three into यहाँ पर नाइन पी टू है तो nine factorial divided by two factorial, nine minus two seven factorial.
तो इसको सिंप्लीफाई करोगे आप nine eight seven nine eight seven six नीचे six factorial plus three into nine eight और सेवन फैक्टोरियल। इससे ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल, इनको मल्टीप्लाई करो। अब मल्टीप्लाई आप डायरेक्ट ना करके मतलब कॉमन लेके करोगे या जैसे भी आपको लगता है ना इजी वैसे आप करना। देखो नाइन और एट यहाँ भी है, नाइन और एट यहाँ भी है, ये कॉमन आ गया, नाइन एट दस सेवेंटी टू कॉमन आ गया, यहाँ से बचेगा अंदर सेवन प्लस में थ्री, तो ये टेन हो गया, टेन को इससे मल्टीप्लाई करोगे सेवन ट्वेंटी आ जाएगा। तो L H S R H S दोनों आपकी बराबर आ जाएंगी। इस तरीके से आपको इनमें प्रूव करना है, ठीक है। इसमें अगर हम इसका देखो थर्ड पार्ट कर लेते हैं, थर्ड पार्ट कर लेते हैं, ऐसे ही सेकंड पार्ट करना है, ऐसे ही थर्ड पार्ट करना है, बस यहाँ पर टू मल्टीप्लाई हो रहा है, इतना काम हो रहा है। तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या है वहाँ पर एन पी एन, तो एन पी एन का मतलब तो सीधा एन फैक्टोरियल होता ही है, ठीक है। राइट हैंड साइड पे चलते हैं, ये आ जाएगा N N P N minus one, तो ये हो गया एन, ठीक है, एन फैक्टोरियल, और एन में से इसको माइनस करोगे तो N minus N minus one और ये फिर फैक्टोरियल। तो इसकी ब्रैकेट खोलेंगे, आ जाएगा N minus N plus one, ये कैंसिल, तो ये एन फैक्टोरियल आ गया, नीचे वन फैक्टोरियल आ गया, तो ये दोनों आपस में इक्वल ही हैं, तो ये आपके पास एन फैक्टोरियल आ गया। ये भी एन फैक्टोरियल था, तो क्या हुआ, L H S R H S दोनों हो गई बराबर। क्वेश्चन नंबर थर्ड में देखते हैं, यहाँ पर आपको एन की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। वैल्यू जब फाइंड करेंगे हम, तो जैसे यहाँ पर n plus one P three है, तो इसको लिख लेंगे n plus one factorial divided by n plus one minus three factorial equals to n factorial and n minus four factorial. अब यहाँ पर ये एन प्लस वन है यहाँ और इधर एन है, इन दोनों में से ये वाली टर्म बड़ी है, तो इन इसको एक्सपेंड कर लो, इसको ऐसे ही रहने दो, जो टर्म बड़ी वाली हो ना उसको एक्सपेंड करना। तो ये आ गया एन प्लस वन, फिर एक कम करेंगे एन और यहीं पर रुक जाएंगे, यहाँ पर आएगा नीचे एन माइनस टू, इधर आ गया एन फैक्टोरियल और एन माइनस फोर फैक्टोरियल। देखो यहाँ से ये कैंसिल, अब इन दोनों में से देखो कौन सा बड़ा है, तो एन माइनस माइनस टू जो है ये बड़ा होगा माइनस फोर के मुकाबले, तो इसको आप एक्सपेंड करो n plus one, n minus two, n minus three and n minus four. तो यहाँ पर आ गया one upon n minus four, इससे ये भी कैंसिल हो गया। इन दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई करके ले जाओ इधर, मल्टीप्लाई भी कर लो और यहाँ पर भी ले जाओ।
तो ये आ जाएगा n square minus five n plus में सिक्स। इन दोनों को मल्टीप्लाई भी कर दिया और मैंने सिंप्लीफाई भी कर दिया। अब सारी टर्म्स को आप एक तरफ इकट्ठा करो, इसको इधर लेके जाओ तो ये आ जाएगा n square minus six n plus में फाइव। इसके फैक्टर बनाते हैं तो एक आएगा फैक्टर एन माइनस वन, एक फैक्टर आ जाएगा एन माइनस फाइव। तो एन की दो वैल्यू बन रही है, एक तो एन की वैल्यू वन बन रही है और एक एन की वैल्यू फाइव बन रही है। अब लेकिन जो आपको यहाँ पर दे रखा था, यहाँ नीचे देखो यहाँ पर थ्री है, इधर फोर है, तो एन की वैल्यू वन तो हो ही नहीं सकती। तो स्टार्टिंग में हमने देखा था कि जो एन होता है वो तो आर से बड़ा होना चाहिए या उसके बराबर होना चाहिए, तो एन की जो वैल्यू है वन के बराबर नहीं लेनी है, तो सिर्फ आपको एन की वैल्यू फाइव ही यहाँ पर यूज़ करनी है। अगर हम सेकंड पार्ट पर चलें, सेकंड पार्ट में क्या था, फाइव इंटू में पी एन फोर, यानी फाइव से मल्टीप्लाई करना है, फाइव एन फैक्टोरियल और n minus four factorial is equals to यहाँ पर सिक्स टाइम्स ऑफ, यहाँ पर एन की जगह फाइव है तो फाइव फैक्टोरियल और फाइव में से इसको माइनस करना है, five minus n minus one. ठीक है, एक बार क्वेश्चन चेक कर लेते हैं जरा। N plus one P three N P four five, यहाँ पर फोर एन है, ठीक है, यहाँ पर फोर एन है, एन फोर नहीं है, तो इसका मतलब हुआ कि इधर फोर है और इधर एन है। ठीक है, five P four N six P, फिर फाइव पहले है एन माइनस वन। अब करते हैं तो फाइव इंटू में, अब यहाँ एन की जगह फोर है तो फोर फैक्टोरियल ऊपर आएगा और फोर में से एन को माइनस करेंगे तो आ जाएगा four minus n factorial is equals to six times of, यहाँ पर देखो एन की जगह पर फाइव है तो फाइव फैक्टोरियल ऊपर आएगा और फाइव में से एन माइनस वन को माइनस करना है। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं, देखो फाइव इंटू में फोर फैक्टोरियल, ये फोर माइनस एन, यहाँ पर आप ये जो फाइव फैक्टोरियल है इसको लिख लो फाइव इंटू में फोर, और ये देखो ये फाइव हो जाएगा और ये माइनस और ये माइनस प्लस वन हो जाएगा, यानी ये सिक्स हो जाएगा, सिक्स माइनस एन। इससे ये कैंसिल हो गया, फाइव से भी ये कैंसिल हो गया, यहाँ पर बचा वन अपॉन में फोर माइनस एन। अब इन दोनों में से देखें तो ये वाली टर्म, इन दोनों में से देखें तो ये वाली टर्म बड़ी है, तो इसको एक्सपेंड करना है। ठीक है, इसको एक्सपेंड करेंगे तो आ जाएगा आपके पास सिक्स माइनस एन, फिर फाइव माइनस एन, फिर एक कम करोगे तो फोर माइनस एन। तो इससे ये हो गया कैंसिल, इसको ले आओ क्रॉस मल्टीप्लाई करके इधर, ठीक है, अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर तो क्या था कि आपके पास यहाँ पर n प्लस वन ऐसे टर्म्स थी, ठीक है, लेकिन यहाँ पर क्या आपके पास एक नंबर है। तो जब भी इस तरह से आपको आए तो आप ऐसे भी कर सकते हो कि इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लो, इसको इधर लाओ, फिर स्प्लिटिंग मिडिल टर्म करके ऐसे n की दो वैल्यू निकलेंगे, कैंसिल कर दो। लेकिन जब आपके पास यहाँ पर कंटिन्यूस नंबर है और इस नंबर को भी आप कंटिन्यूस नंबर के प्रोडक्ट में कर सकते हो तो वो तरीका ज़्यादा आसान होता है। तो जैसे अगर मैंने इसको लिखा सिक्स माइनस एन, इसको लिखा फाइव माइनस एन, तो इसको मैं लिख लेता हूँ थ्री इंटू में टू। यहाँ पर पहले बड़ा नंबर लिखा है तो यहाँ भी बड़ा लिखना, उसके बाद छोटा इधर है तो छोटा इधर लिखना। अब कंपेयर करोगे इसको इससे कंपेयर करो, यानी सिक्स माइनस एन की वैल्यू थ्री, तो एन की वैल्यू आ जाएगी थ्री। अगर आप यहाँ से भी निकालोगे तो भी एन की वैल्यू थ्री ही आनी है। तो आपको यहाँ पर आसान तरीका ये रहता है अगर यहाँ कोई ऐसा नंबर दे रखा हो तो, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, इसका जो थर्ड पार्ट है इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। अब इसका जो थर्ड पार्ट है इसमें दिया हुआ है, इसको भी एक बार चेक कर लूँ क्वेश्चन को। एन माइनस वन थ्री और n plus one three five upon twelve, ठीक है, ये दोनों रेशो में आपको दे रखे हैं। तो ये ऊपर लिखते हैं हम एन माइनस वन फैक्टोरियल और divided by n minus one minus three, ठीक है। अब इसके नीचे ये आ जाएगा n factor n plus one factorial और n plus one minus three is equals to five upon twelve. अब देखो इसमें यहाँ पर आएगा आपके पास एन माइनस फोर, इधर आएगा एन माइनस टू। तो अगर मैं इन दोनों में से, इसमें से और इसमें से मैं कंपैरिजन करूँ तो एन माइनस वन छोटा है तो उसको तो हम ऐसे ही रहने देते हैं। यहाँ एन माइनस फोर आएगा, इधर एन माइनस टू आएगा, तो इसमें भी ये वाला बड़ा है तो उसको भी हम ऐसे ही रहने देते हैं। तो एन प्लस वन को आप एक्सपेंड करो, एन प्लस वन, फिर एन माइन एन रहेगा यहाँ पर, उसके बाद फिर एन माइनस वन फैक्टोरियल, इसके नीचे जो एन माइनस टू आएगा यहाँ पर, ठीक है, एन माइनस टू, उसको एन माइनस टू एक्सपेंड करके लिखो, फिर एन माइनस थ्री और फिर n minus four equals to five upon twelve. अब इसमें ये कैंसिल हो जाएगा, इसमें ये कैंसिल हो जाएगा, अब बचे हमारे पास ये, तो ये वाली टर्म सबसे ऊपर आ जाएगी n minus two into n minus three is equals to n into में एन प्लस वन।
तो यहाँ से आप कर लेते हैं इसको क्रॉस मल्टीप्लाई, ट्वेल्व को इससे करेंगे तो आएगा twelve n square, twelve five ज़ा सिक्सटी, ट्वेल्व सिक्स ज़ा सेवेंटी टू, इधर से आ जाएगा फाइव एन स्क्वायर प्लस में फाइव। अब सारी टर्म्स को अभी एक तरफ इकट्ठा करो, ट्वेल्व माइनस फाइव सेवन हो जाएगा, सिक्सटी और फाइव इधर आ जाएगा तो सिक्सटी फाइव ये हो गया, प्लस में सेवेंटी टू। ठीक है, अब यहाँ से इसको स्प्लिटिंग मिडिल टर्म करो कि मल्टीप्लाई करने पर आना चाहिए सेवन टू जो फोर्टीन और seven seven forty nine plus one fifty, multiply करने पर तो फिफ्टी हो और सॉल्व करने पर आपके पास आ जाए सिक्सटी फाइव, मल्टीप्लाई करने पर फाइव ज़ीरो फोर हो। तो इसके आप बना लो पेयर, ठीक है, इसके पेयर बना लेते हैं, इधर कर लेते हैं थोड़ा। तो सिक्सटी थ्री और अभी नहीं बनेगा, तो आप देखो यहाँ पर बना के इक्कीस दूनी बयालीस, तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, चौक बारह और बयालीस, सिक्सटी फाइव से भी नहीं बन रहा अभी। और इसको तोड़ते हैं तो तीन और सात आ गया इधर, तीन तीन नौ, नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह दूनी छत्तीस, सात दूनी चौदह, छत्तीस और चौदह नहीं बनेगा, तो सात दूनी चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, अट्ठाईस दूनी छप्पन और नौ पैंसठ, फिफ्टी सिक्स और नाइन। तो एक फैक्टर आएगा फिफ्टी सिक्स और एक आ जाएगा नाइन। यहाँ से सेवन एन कॉमन निकाल दो तो एन माइनस एट, यहाँ से minus nine, N minus eight. तो यहाँ से एक फैक्टर बनेगा आपके पास सेवन एन माइनस नाइन, दूसरा बनेगा एन माइनस एट। तो यहाँ से एन की वैल्यू निकलेगी नाइन अपॉन सेवन, यहाँ से एन की वैल्यू निकलेगी एट। तो एन की वैल्यू फ्रैक्शन में भी नहीं हो सकती क्योंकि नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट जो होंगे वो हमेशा पूरे पूरे होने चाहिए, इसलिए एन की वैल्यू एट होगी। ये हमारा आंसर आ जाएगा। उसके बाद देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें कहता है कि six candidate are called for the interview to fill some vacant post in an office. एक ऑफिस के अंदर कुछ वैकेंट पोस्ट हैं वो हमें फिल करनी है। अब हमने यहाँ पर सिक्स कैंडिडेट को बुलाया। Assuming that each candidate is fit for each post, determine the number of ways in which. अगर हम ये मान के चलें कि जो कैंडिडेट आए ना सारे के सारे बड़े काबिल कैंडिडेट हैं, वो हर एक पोस्ट के लिए फिट है, ऑलराउंडर है, ठीक है। तो आप इसको कैसे कैसे अपनी पोस्ट को फिल करोगे। अगर हमें दो पोस्ट फिल करनी है, अब पोस्ट हैं दो और लोग हैं कितने, सिक्स, तो यानी यहाँ पर आ जाएगा सिक्स पी टू, तो six factorial, six minus two four factorial, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, सिक्स फाइव फोर यहीं पर रोक दो। तो थर्टी वेज से हम ये जो दो पोस्ट हैं ये फिल कर सकते हैं। अगर आपको तीन पोस्ट फिल करनी है तो सिक्स पी थ्री कर दो।
तो सिक्स फैक्टोरियल, थ्री फैक्टोरियल, तो सिक्स फाइव फोर थ्री, छः पंजे तीस, तीन चौक बारह, ये आ जाएगा वन ट्वेंटी। तो वन ट्वेंटी वेज से हम ये जो पोस्ट है इसको फिल कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The how many three digit numbers can be formed by using the digit one two nine. Digit जो हमारे पास वन से लेकर नाइन तक है, मतलब टोटल मिलाकर नाइन डिजिट्स हो गई। अब इन नाइन डिजिट्स का यूज़ करना है कि अगर डिजिट को हम रिपीट नहीं करना तो तीन डिजिट का नंबर बनाना है, डिजिट को रिपीट नहीं करना। तो इसका मतलब नाइन पी थ्री, तो nine factorial, nine minus three six factorial, nine eight seven six factorial divided by six factorial, ये कैंसिल, इसको मल्टीप्लाई करो, नाइन एट द सेवेंटी टू, सेवेंटी टू को सेवन से मल्टीप्लाई करते हैं तो आ जाएगा फाइव जीरो फोर। सेकंड पार्ट में कहता है कि डिजिट्स कैन बी रिपीटेड। जब डिजिट्स रिपीट कर सकते हैं तो फार्मूला होता है N raise to power R. तो एन कितना है, कितने आपके पास डिजिट है, नाइन, रिपीट कितनी करनी है आपको, थ्री, तो नाइन इंटू नाइन इंटू नाइन, तो आ जाएगा सेवन टू नाइन। ठीक है, पहले का आंसर फाइव जीरो फोर, दूसरे का सेवन टू नाइन। थर्ड पे आते, सिक्स पे आते कहता है in how many ways can six women draw water from six tap if no tap remains unused. अब छह वुमेन्स है और छह टैप है, तो छह वुमेन है, छह टैप है, सभी की सभी यूज़ करनी है, कोई भी टैप ऐसी नहीं है जो यूज़ ना हो रही हो। इसका मतलब ये हो जाएगा सिक्स पी सिक्स। तो सिक्स पी सिक्स को आप सीधा सिक्स फैक्टोरियल भी लिख सकते हो, यानी six five four three two one. तो यहाँ से ये देखो टेन हो गया और छः चौक चौबीस, चौबीस तीन बहत्तर, यानी सेवन ट्वेंटी। सेकंड में कहता है कि seven candidate are contesting an election, कि सात कैंडिडेट हैं वो एक इलेक्शन लड़ रहे हैं। In how many ways can their name be listed on the ballot paper. अब सात कैंडिडेट हैं तो उसके अंदर सातों के सातों यूज होने हैं, तो यानी ये भी आ जाएगा सीधा सेवन फैक्टोरियल। तो सेवन फैक्टोरियल को हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं सेवन इंटू में सिक्स फैक्टोरियल, क्योंकि सिक्स फैक्टोरियल की वैल्यू ऑलरेडी हमने निकाल रखी है, यानी सेवन को मल्टीप्लाई कर दोगे आप सेवन टू जीरो से तो आ जाएगा फाइव जीरो फोर जीरो। ठीक है, seven two zero and five zero four zero. Next question पे आते हैं, कहता है कि form a committee of eight person, आठ लोगों की कमेटी बनानी है। In how many ways can you choose a chairman and a vice chairman assuming that one can not hold more than one position. आठ लोगों की कमेटी में से एक चेयरमैन चूज करना है, एक वाइस चेयरमैन चूज करना है, और ये कहता है कि भाई जो चेयरमैन बनेगा वो वाइस चेयरमैन नहीं बन सकता, यानी क्या हो रहा है यहाँ पर, रिपीटेशन नहीं हो रहा, जो चेयरमैन बनेगा वो वाइस नहीं बन सकता, तो इसका मतलब रिपीटेशन नहीं हो रहा। आठ लोग हैं, आठ में से कोई भी दो लोग आपको चूज कर लेने हैं, एक चेयरमैन के लिए और एक वाइस चेयरमैन के लिए। तो eight factorial, eight minus two six factorial, eight into seven into six divided by six.
From 12 person in how many ways can we choose a president, vice president, secretary and a treasurer? तो चार लोग हो गए ना, एक प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी और treasurer. Assuming that each of the 12 person can hold any office and no person can hold more than one office, यानी एक आदमी को एक से ज़्यादा ऑफिस नहीं मिलेंगे, मतलब एक से ज़्यादा पोजीशन नहीं मिलेगी। तो वही पिछले पार्ट की तरह ही हो गया कि यहाँ पर 12 लोग हैं और पोस्ट हैं 4, तो 12 फैक्टोरियल, 12 माइनस 4 8 फैक्टोरियल, तो आ जाएगा 12 11 10 9 एंड 8 फैक्टोरियल। इसको मल्टीप्लाई करोगे 11 9 जा 99 हो गया, 99 को 12 से करेंगे, 12 9 जा 108, 10 कैरी करेंगे तो 108 के अंदर 10 कैरी करेंगे, 118 हो जाएगा और एक जीरो इधर आ गई, तो आंसर आ गया 11880। जी नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहता है कि man has 6 friends, in how many ways can he invite one और more of his friend at a dinner. ये कहता है एक आदमी के 6 दोस्त हैं, अब वो अपने दोस्तों को डिनर पर इनवाइट करना चाहता है, तो कितने तरीकों से एक या उससे ज़्यादा दोस्त को वो डिनर पर इनवाइट कर सकता है। तो यहाँ पर अलग-अलग कंडीशन बनेंगी, वो एक दोस्त को करे या दो दोस्त को करे या तीन को करे, और दूसरा यहाँ पर हमें सिलेक्शन करना पड़ेगा। तो ये कॉम्बिनेशन वाले क्वेश्चन, उससे फार्मूले से ये क्वेश्चन होगा, ठीक है। तो या तो आप इसको कॉम्बिनेशन वाले फार्मूले से करेंगे, वो अभी कॉम्बिनेशन जब आप सीख जाएंगे, लेकिन इसका एक शॉर्ट ट्रिक होती है, तो इस एक्सरसाइज में शायद उन्होंने इसीलिए डाल दिया कि इसमें आप शॉर्ट ट्रिक लगा दो भैया। तो इसमें शॉर्ट ट्रिक क्या होती है, इस तरह का क्वेश्चन अगर आएगा, ये मैन हैज 6 फ्रेंड या 6 आपके पास आउटकम है, और आपको इस तरह से अरेंज करना है कि एक या एक से ज़्यादा उसके अंदर आप, अ, अल्फ़ाबेट्स हो या नंबर्स हो, कुछ भी हो, वो आप ले सको। तो इसमें जो फार्मूला रहता है ये होता है 2 की पावर एन माइनस वन, तो 2 की पावर 6 माइनस 1 यानी 64 माइनस 1 इक्वल्स टू 63। ये इसकी शॉर्ट ट्रिक आप कह सकते हो। जो इसका एक्चुअल आंसर है वो आप कॉम्बिनेशन वाले तरीके से इसको निकाल पाएंगे। तो सेकंड पार्ट है, इसमें कहता है कि there are 8 true false statement in a question paper, how many sequences of answer are possible. अब 8 ट्रू फॉल्स क्वेश्चंस हैं, ठीक है। अभी कह रहा है कि भाई कितने सीक्वेंसेस, अ, पॉसिबल हो सकते हैं ताकि आप उसका आंसर आप वहां पर दे सको। तो अब यहाँ पर देखो कि 8 ट्रू फॉल्स क्वेश्चन है। जब मैंने पहले क्वेश्चन का आंसर दिया तो उसमें दोनों ऑप्शन है ट्रू और फॉल्स। अब मैं जब दूसरा क्वेश्चन का आंसर दूंगा तो तब भी ट्रू फॉल्स दोनों ही ऑप्शन है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, रिपीटेशन हो रहा है, ठीक है, यहाँ पर रिपीटेशन हो रहा है। ऑप्शन कितने हैं हमारे पास, यहाँ पर, अ, 2 ऑप्शन है, ठीक है। तो पहले मैंने क्वेश्चन का आंसर दिया 2, फिर दूसरे क्वेश्चन का मैंने आंसर दिया 2, टू, टू का मतलब है ट्रू और फॉल्स, दोनों में से कोई भी दे सकता हूँ ना, दोनों ऑप्शंस हैं। फिर अगले का देंगे तो 2, इस तरह से करके कितनी बार आएगा, 8 टाइम्स आएगा। तो ये बनेगा 2 की पावर 8 यानी 256, ठीक है। तो दोनों क्वेश्चन थोड़े से हटके दे रखे हैं यहाँ पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आता है कि in how many ways three different rings can be worn in the four fingers with at most one in each finger. ये कह रहा है कि भाई आपके पास, आपके पास, अ, तीन डिफरेंट रिंग्स हैं और आपके पास उंगलियां हैं चार। अब उन चारों उंगलियों में आपको, अ, चार में से किसी तीन में पहनी जाएगी, चार में से किसी तीन में आपको अंगूठी पहननी है। और कहता है कि with at most one in each finger, एक फिंगर में ज़्यादा से ज़्यादा एक अंगूठी ही आप पहन सकते हो। तो इसका मतलब है कि आपके पास चार फिंगर हैं, चारों की चारों फिंगर यूज़ करनी है, लेकिन उसमें से आपको यूज़ तीन ही करनी है। मतलब चार फिंगर आपके पास है लेकिन अंगूठी तो तीन ही है ना भैया, तो तीन ही वो पहन पाओगे। तो आ जाएगा four factorial, four minus three, one factorial, तो फोर थ्री टू, तो आ जाएगा ट्वेंटी फोर, यानी ट्वेंटी फोर वेज होंगे जिससे आप ये अंगूठी पहन पाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टेंथ। कह रहा find the value of R. R की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। तो अब यहाँ पर कह रहा है सिक्स, आ, फाइव पी आर, तो फाइव फैक्टोरियल और five minus R factorial is equals to two times of six factorial और six minus R minus one factorial. तो इसको आप अभी ऐसे ही रखो। यहाँ पर जो ये सिक्स है इसको आप लिख लो सिक्स इंटू में फाइव फैक्टोरियल। नीचे अब यहाँ से ये माइनस ये माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है, ये सेवन हो जाएगा, सेवन माइनस आर फैक्टोरियल। तो आपने यहाँ से इसको कैंसिल कर देना है और एक्सपेंड जब आप करोगे तो इस यहाँ से इसको एक्सपेंड करना, ये आ जाएगा ट्वेल्व। इसको एक्सपेंड करेंगे तो सेवन माइनस आर एक कम करोगे, सिक्स माइनस आर एक कम करोगे, फाइव माइनस आर, ये इससे कैंसिल, इसको आप ले आओ क्रॉस मल्टीप्लाई करके इधर। और अब यहाँ पर भी देखो ये कंसेक्यूटिव नंबर्स आ गए और जो ट्वेल्व है इसको भी हम ऐसे लिख सकते हैं फोर इंटू में थ्री। ये बड़ा नंबर है, ये उससे छोटा है, यहाँ पर ये बड़ा नंबर है, ये इससे छोटा है, तो दोनों को कंपेयर करेंगे तो सेवन माइनस आर को रखो फोर के बराबर, यानी आर की वैल्यू आएगी थ्री। सेकंड पार्ट में इसी तरह से आप करना है, सेकंड पार्ट आप खुद ट्राई करना। थर्ड पार्ट हम कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपके पास एन की जगह फिफ्टीन है, तो fifteen minus R minus one is equals to यहाँ पर आ गया सिक्सटीन, तो sixteen minus R minus one, ratio में है ये, तो रेशो में तो इसके नीचे लिखना पड़ेगा हमें।
Is equals to three upon four. तो ऊपर फिफ्टीन फैक्टोरियल को आप ऐसे ही रहने दो, इसको सिंप्लीफाई करोगे तो फिफ्टीन प्लस वन सिक्सटीन हो गया, सिक्सटीन माइनस आर फैक्टोरियल। इस सिक्सटीन को आप लिख लो सिक्सटीन इंटू में फिफ्टीन फैक्टोरियल, नीचे आएगा sixteen plus one seventeen minus R factorial आएगा, तो उसको एक्सपेंड करके लिख देता हूँ मैं सेवनटीन माइनस आर, फिर एक कम करेंगे तो सिक्सटीन माइनस आर। यहाँ पर ये कैंसिल, यहाँ पर ये कैंसिल, ठीक है, इधर फोर से ये कैंसिल, ये सबसे ऊपर आ जाएगा सेवनटीन माइनस आर और ये आ जाएगा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो आर की वैल्यू मिलेगी आपको यहाँ से फाइव। तो फर्स्ट पार्ट में आर की वैल्यू थ्री है, लास्ट वाले में आर की वैल्यू फाइव है। उसके बाद अब यहाँ पर जो इलेवेंथ क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, इलेवेंथ में कहता है how many words can be formed using all the letter using letter exactly once of each of the following word. यानी जो लेटर यहाँ पर दिए उनको आपको एक ही बार यूज़ करना है। अब एक ही बार यूज़ करना है, लेटर हैं कितने? देखो दिल्ली में पांच लेटर हैं, पांचों के पांचों आपको यूज़ करने हैं, तो ये बन जाएगा फाइव पी फाइव यानी फाइव फैक्टोरियल, और फाइव फैक्टोरियल हो जाएगा पाँचों बीस, तीस साठ दूनी एक सौ बीस, ठीक है, इसका आंसर आ जाएगा वन ट्वेंटी। ऐसे ही कह रहा है कि यहाँ पर जयपुर, जयपुर में कितने लेटर हैं? छः लेटर हैं, सिक्स फैक्टोरियल। यहाँ पर कितने हैं? सेवन, सेवन फैक्टोरियल, ठीक है। यहाँ पर कितने हैं? सेवन, ये ना इधर, हाँ इधर देखो, इधर आठ है तो एट फैक्टोरियल। तो ये जितने लेटर हैं सारे के सारे यूज़ करने हैं और यहाँ पर रिपीट कोई हो नहीं रहा, तो सीधा सीधा उतने फैक्टोरियल आप कर दो, वो आपके आंसर आ जाएंगे। और इसी क्वेश्चन के साथ ही जो एक्सरसाइज है इसको हम यहीं पर फिनिश करते हैं। आई होप आप इसको सारे क्वेश्चन अच्छे से कर पाएंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.